नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लाया हूं Redmi company की 13 सीरीज का 5G smartphone जिसका नाम है Redmi 13C 5G। अभी कुछ दिन में the great indian festival sale आने वाली है और स्मार्टफोन के जो प्राइस हैं अभी से ड्रॉप होना शुरू हो गए हैं और जिस भी स्मार्टफोन का प्राइस ड्रॉप होता है तो उसकी अनबॉक्सिंग लेके मैं आपके सामने आ जाता हूं। तो ये दोस्तों आज के टाइम आपको मिल रहा है मात्र आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का अमेजन पर। तो करेंगे आज इसकी अनबॉक्सिंग और देखेंगे कैसा रहेगा ये स्मार्टफोन आपके लिए। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। तो रेड कलर का ये बॉक्स जिस पर व्हाइट फॉन्ट में सारी डिटेल्स को मेंशन किया है। मोबाइल का डिजाइन बॉक्स पर आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स को मेंशन किया गया है जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता हूं। तो चलिए फटाफट से अनबॉक्स करते हैं इसको। जैसे ये बॉक्स ओपन होता है तो सबसे ऊपर स्मार्टफोन रखा हुआ नजर आता है, इसे रखते हैं हम फिलहाल साइड में। अंदर एक मिनी बॉक्स दिया गया है दोस्तों और इस बॉक्स के बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual, cover जो है वो आपको अलग से ही परचेज करना पड़ेगा। चार्जर अडेप्टर एक छोटा सा दिया गया है दोस्तों जो है 10 वॉट का, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से मिलती है। लेकिन ये फोन 18 वॉट तक का फास्ट चार्ज सपोर्ट कर लेता है, वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। Type A to type C USB cable, cable की लेंथ और क्वालिटी बढ़िया मिल जाती है। अब आते हैं स्मार्टफोन पर, करते हैं इसे पैकिंग से आजाद और ये निकल के आ गया स्मार्टफोन का फ्रंट साइड का look. In hand feel smartphone हाथ में काफी बड़ा फील हो रहा है और साइज काफी बड़ा है दोस्तों इसका। ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आता है, इस पर कोई प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं है। बैक साइड का लुक देखिए, बिल्कुल flat back panel, stylish star trail design आपको इसके बैक पैनल में देखने को मिलेगा। लाइट के रिफ्लेक्शन में आप देख सकते हैं काफी बढ़िया डिजाइनिंग आपको इसके बैक पैनल में देखने को मिलती है। नीचे Redmi की ब्रांडिंग और कैमरा मॉड्यूल, दो बराबर साइज के बड़े बड़े लेंस यहाँ पर नजर आ रहे हैं और लेंस काफी ज्यादा उठे हुए हैं। यहाँ पर आपको मेन प्राइमरी कैमरा मिलेगा 50 मेगापिक्सल का और दूसरा AI lens camera with LED flash light. Front में आपको ओनली 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। इसके अलावा मोबाइल थोड़ा बॉक्सी टाइप का है जिसके चारों कॉर्नर राउंडेड है और साइड फ्रेम जो है बिल्कुल फ्लैट दिया गया है, जहां राइट साइड में पावर ऑन की, यहीं पर फिंगरप्रिंट सेंसर और वॉल्यूम रॉकर्स, ऊपर की साइड 3.5 mm का ऑडियो जैक, लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, बॉटम साइड में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर दिया गया है। मोबाइल को फटाफट से बूट कर लेते हैं। एज और बेजल्स इसके जो कॉर्नर ऊपर से पतले हैं, नीचे चिन ज्यादा आपको देखने को मिलेगी। 168 मिलीमीटर इसकी हाइट है, 78 मिलीमीटर की विड्थ और 8.09 मिलीमीटर थिकनेस। 192 ग्राम का ये स्मार्टफोन है। स्प्लैश प्रूफ के साथ साथ डस्ट प्रूफ भी है ये स्मार्टफोन और गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी इस फोन में दिया गया है। 6.74 इंच की आपको इसमें HD plus IPS LCD दी गई है जिसका एस्पेक्ट रेशो 20:9 Screen resolution 720 into sixteen hundred pixel, pixel density 260 PPI की मिलती है। 450 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस आपको इस स्मार्टफोन में मिलेगी। तो डिस्प्ले आपको करीब से दिखाते हैं, काफी कलरफुल है और ब्राइटनेस भी ठीक ठाक लग रही है। हालांकि आउटडोर यूज करने में थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, थोड़ी सी ब्राइटनेस और बढ़ा देनी चाहिए थी कंपनी को। इसके अलावा हम यहाँ पर होम स्क्रीन में राइट साइड में स्क्रॉल करें तो सारे एप्लीकेशन जो फोन में मौजूद है वो हमें दिख जाती है। आपको लग रहा होगा क्लीन यूआई है, लेकिन कंपनी ने जो फालतू के एप्लीकेशन है और फालतू के प्री इंस्टॉल गेम्स हैं उन्हें फोल्डर में सजा के रखा हुआ है, जिससे हमें ये ना लगे कि यहाँ पर काफी सारे ब्लोटवेयर एप्लीकेशन मौजूद हैं। तो इन्हें आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इस फोन में मिल जाता है। अब इसकी सेटिंग को ओपन करते हैं तो सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे तो अंदर इंटरफेस कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां पर आपको सारे ऑप्शन नजर आ रहे होंगे। हमें चलना है अबाउट फोन सेक्शन जो है सबसे ऊपर। यहाँ पर आपको M I U I version 14 दिया गया है, हालांकि इसका अपडेट भी आया हुआ है, चाहो तो आप इसे अपडेट कर सकते हैं। वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज आपको इस फोन में मिलेगा, जिसमें ट्वेंटी टू जीबी के अराउंड ऑलरेडी यूज हो रखा है, बाकी आपको फ्री मिल जाता है। आप चाहो तो एक्सपेंडेबल मेमोरी को वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप UFS 2.2 का दिया गया है। एंड्रॉइड 13 आपको इसमें दिया गया है, 14 का अपडेट भी आपको इसमें मिल जाएगा, साथ ही 2-3 साल के सिक्योरिटी अपडेट भी दिए जाएंगे। डिटेल में चलते हैं तो यहां पर आपको मिलती है four GB RAM plus two GB virtual RAM. हालांकि बॉक्स पर एट जीबी रैम कंपनी ने मेंशन किया है, उसके पीछे एक छोटा सा स्टार है, यानी कि टर्म एंड कंडीशन है। तो ये जो वर्चुअल रैम को ऐड करके सीधा सीधा कंपनी ने एट जीबी रैम कर दिया है, जबकि एक्चुअल रैम फोर जीबी ही आपको इसमें मिलेगी। रैम टाइप LPDDR4X। वहीं बात करें इसके प्रोसेसर की तो दोस्तों इसमें आपको 2.2 गीगाहर्ट्ज का octa core processor MediaTek Dimensity 6100 plus का चिपसेट दिया गया है, जो बेस्ड है सिक्स एन एम के फैब्रिकेशन पर। अंतुतु स्कोर इसका 3,75,000 के आसपास चले जाता है। माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक आपको इसमें मिल जाते हैं। अब इसका कैमरा भी देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर हम इसका कैमरा ओपन करते हैं, जो भी परमिशन मांगे अलाउ कर दीजिए ताकि हमारा जो कैमरा है वो अच्छे से वर्क करे। तो ठीक ठाक क्लैरिटी आपको इसके कैमरा से मिल जाती है। जूमिंग देखें तो टेन एक्स तक का जूम सपोर्ट आपको इसके कैमरा में मिल जाता है। बाकी जो कैमरा है उसमें आपको कोई लैग इशू देखने को नहीं मिलेगा, कहीं भी अटक नहीं रहा है कैमरा। बाकी वीडियो अगर आप शूट करते हो तो फुल एचडी और एचडी में वीडियो इससे शूट कर पाओगे। टेन एटी पी और सेवन ट्वेंटी पी में थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट मिल जाता है। टाइम लैप्स का ऑप्शन दिया गया है, पोर्ट्रेट मोड आपको दिया गया है, night mode, fifty megapixel camera enable करने के लिए अलग से ऑप्शन भी आपको इसमें मिल जाता है। फ्रंट कैमरा ओनली फाइव मेगापिक्सल का है और नॉर्मल सा है फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोस्तों ज्यादा कोई खास क्लैरिटी तो इसके फ्रंट कैमरा से आपको देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन फिर भी देखा जाए तो नौ हजार रुपए के आसपास एक अच्छा कैमरा आपको इसमें मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये स्मार्टफोन अभी काफी सस्ता हो चुका है। हो सकता है दोस्तों अभी the great Indian festival sale में साढ़े आठ हजार रुपए तक भी इसकी प्राइस आ जाए तो आपके लिए बहुत सही हो जाएगा अगर ये स्मार्टफोन सस्ता हो जाता है। अगर आपको बड़ी डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन पसंद आता है तो ये स्मार्टफोन भी ठीक है और ऊपर से 5G smartphone है, तो अगर आप साढ़े आठ हजार रुपए के आसपास 4G smartphone purchase करने का सोच रहे हो तो उससे बेटर आपके लिए यही 5G smartphone रहेगा। बाकी तो अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा इस बजट रेंज के अंदर आपको ये स्मार्टफोन, क्या आप इसे परचेज करना चाहोगे और अगर आप यूज कर रहे हैं इस स्मार्टफोन को तो कमेंट बॉक्स में इसकी अच्छाइयां बुराइयां जरूर शेयर कीजिए, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी कुछ ना कुछ मदद मिले।